S E Z S E Z का मतलब होता है स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स। देखिए जोन का मतलब हो गया जियोग्राफिकल रीजन, जियोग्राफिकल एरिया। तो ये क्या होता है कि जियोग्राफिकल एरिया होता है जहाँ पे इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ को परफॉर्म करने के लिए स्पेशली इस, इस एरिया को क्रिएट किया जाता है। यानी कि यहाँ पे कंपनीज जो इन्वेस्टर्स होते हैं वो आएंगे, वो एक्सपोर्ट से रिलेटेड बिजनेस, वो जो है इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड, सर्विस से रिलेटेड अपना काम यहाँ पे कर सकते हैं। तो जैसे नहीं होता कि एक स्पेशल, जैसे आप देखते होंगे रैली वगैरह में होता है या फिर कोई प्रोग्राम होता है तो वहाँ पे वीआईपीज़ के लिए अलग से सीट रिजर्व कर दी जाती है। तो सेम यहाँ पे भी क्या है कि यहाँ पे जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ परफॉर्म करते हैं उनके लिए एक अलग से जियोग्राफिकल एरिया जो है बना दिया जाता है जहाँ पे वो आएँ और जो है अपना काम इजीली परफॉर्म कर सकते हैं। यहाँ पे बहुत सारे टैक्सेस जो होते हैं, बहुत सारे लॉज जो होते हैं, उनमें उनको रिलैक्सेशन दिया जाता है। तो इसीलिए जो है क्रिएट किया जाता है कि एक ऐसा इकोनॉमिक जोन जहाँ पे कंपनीज आएँ, अपना प्रोडक्शन करें, एक्सपोर्ट करें, सर्विसेज परफॉर्म करें, इन्वेस्टमेंट करें। तो S E Z is a geographical region that has economic laws different from a country's typical economic law. यानी कि ऐसे इकोनॉमिक लॉ जो नॉर्मली कंट्री में लगते हैं उनसे थोड़ा सा डिफरेंट, यानी कि रिलैक्सेशन यहाँ पे उनको जो है मिल जाता है अगर वो SEZ में आकर अपना बिजनेस परफॉर्म करते हैं। तो the goal is to increase foreign investment. यहाँ पे मेन मोटिव क्या होता है कि जब आपको रिलैक्सेशन मिलेगा हर चीज़ों में, हर टैक्स में, लॉज में, तो क्या होगा कि फॉरेन इन्वेस्टमेंट्स भी आएंगे और वो अपना इन्वेस्टमेंट यहाँ पे करना चाहेंगे। तो मेन पर्पज यहाँ पे जो मैं वो करता है कि hassle free environment for the promotion of export. यानी कि जब आप SEZ में अपना जो है बिजनेस सेटअप करते हैं और वहाँ पे जो है एक्सपोर्ट करते हैं तो आपको जो है बिना किसी रिकॉर्ड के आसानी से जो है आप अपना एक्सपोर्ट कर सकते हैं। तो ये प्रमोशन ऑफ एक्सपोर्ट, एक्सपोर्ट को बढ़ावा देने के लिए खासकर जो है SEZ जो है ये क्रिएट किया जाता है। तो गवर्नमेंट भी क्रिएट करती है, प्राइवेट SEZ भी होते हैं और स्टेट गवर्नमेंट भी जो अपना स्पेशल इकोनॉमिक जोन बनाती है। तो फिलहाल अभी सात स्पेशल इकोनॉमिक जोन है जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा ऑपरेट किए जाते हैं। तो the special economic zone policy जो थी इंडिया में पहली बार जो आई वो फर्स्ट अप्रैल two thousand, two thousand में जो है स्पेशल इकोनॉमिक जोन का जो है पॉलिसी आया था। तो इसको जो है स्पेशल इकोनॉमिक जोन में फाइनेंशियल सपोर्ट भी मिलता है। हंड्रेड परसेंट इनकम टैक्स एग्जम्पशन है on export income for SEZ units under section ten A A for first year and fifty percent for next five year. यानी कि सोचिए इनकम टैक्स जो होगा SEZ यूनिट से वो हंड्रेड परसेंट एग्जम्पशन होगा पाँच सालों के लिए, उसके बाद पचास परसेंट जो है वो एग्जाम्प्ट होगा नेक्स्ट फाइव इयर्स के लिए। सेंट्रल टैक्स हो गया, सर्विस टैक्स हो गया, स्टेट सेल्स टैक्स हो गया, इन सबसे वो जो है एग्जाम्पशन मिल जाता है। अब आईजीएसटी में हो गया है, तो ये सब है, इन सब चीज़ों से जो है उनको एग्जाम्पशन मिल जाता है अगर आप इस SEZ में अपना जो है आके बिजनेस परफॉर्म करते हैं। तो ये खासकर एक्सपोर्ट को प्रमोट करने के लिए और फॉरेन इन्वेस्टमेंट्स को लेके आने के लिए जो है एरिया डेवलप किया गया है। तो इसको रेगुलेट करने के लिए SEZ Act जो है वो आया टू थाउजेंड फाइव में। तो पार्लियामेंट में मई टू थाउजेंड फाइव में पास हुआ एक्ट और प्रेसिडेंट ने इसको एसेंट दिया अपना तेईस जून दो हज़ार पाँच को। तो S E Z two thousand five act जो है वो आता है। तो मेन ऑब्जेक्टिव जो थे इस एक्ट के कि generation of additional economic activity. But obviously बात है कि जब आपको यहाँ पे लीनियंसी मिलेगी, आपको जो है खुला छोड़ दिया जाएगा, तो आप बहुत अच्छे से प्रोडक्शन कर सकते हो, आपके ऊपर लॉज रूल्स रेगुलेशन उतने नहीं लगेंगे, तो आप अपने फोकस पर, काम पे फोकस करोगे और ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन करोगे, ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपोर्ट होगा, तो एडिशनल इकोनॉमिक एक्टिविटी यहाँ पे जनरेट होगी। Promotion of export of goods and services, यहाँ पे आप आएंगे तो आप एक्सपोर्ट्स जो करते हैं गुड्स का और सर्विसेज का वो यहाँ पे जो है प्रमोट किया जाएगा। Promotion of investment from domestic and foreign सोर्सेज। तो इन्वेस्टमेंट भी चाहे वो डोमेस्टिक हो चाहे फॉरेन सोर्सेज हो, यहाँ पे इन्वेस्टमेंट को बढ़ावा देना ही SEZ का एक्ट का जो है मेन मोटिव था। क्रिएशन ऑफ एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी, तो बट ऑब्वियसली जब इन्वेस्टमेंट्स आएंगे, जब इकोनॉमिक एक्टिविटी बढ़ेगी, जो है प्रमोशन होगा, एक्सपोर्ट होगा ज़्यादा से ज़्यादा, तो एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ भी वहाँ पे डेवलप होंगी। तो एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी क्रिएशन जो है वो SEZ Act का मेन ऑब्जेक्टिव था। डेवलपमेंट ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटीज़, और ऑब्वियसली यहाँ पे क्या होगा कि इंफ्रास्ट्रक्चर भी डेवलप होंगी, जैसे जैसे इकोनॉमिक एक्टिविटी बढ़ेगा वैसे वैसे वहाँ पे जो है इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटी, चाहे वो बिल्डिंग हो, चाहे वो वाटर से रिलेटेड हो, इलेक्ट्रिसिटी से रिलेटेड हो, वहाँ से क्या हुआ वो सारी चीज़ें डेवलपमेंट होंगी, क्योंकि ये चीज़ें डेवलप करके आप देंगे तभी तो इन्वेस्टर्स आएंगे आपके यहाँ पे। तो अगर ओवरऑल आप इसको देखें तो SEZ की कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हो जाएंगी कि main characteristics of SEZ, geographical demarked area with physical security, यानी कि एक ऐसे, ऐसा एरिया होता है, जियोग्राफिकल एरिया होता है जहाँ पे आपको जो है फिजिकल सिक्योरिटीज भी दी जाती है। Administered by single body authority, यानी कि यहाँ पे ये नहीं कि आपको दस ऑफिसों में चक्कर काटने पड़ेंगे, यहाँ पे एक सिंगल विंडो होता है, वहाँ पे आपका सारा काम हो जाता है। Enjoy financial and procedural benefit, यहाँ पे क्या होता है कि आपको फाइनेंशियल बेनिफिट, जैसे कि आपने देखा टैक्सेस में छूट मिल जाती है, और प्रोसीजरल यानी कि ज़्यादा लंबा प्रोसीजर नहीं होता है, आप सिंपल सा एक, एक ऑफिस में जाते हैं वहाँ पे सारा काम आपका हो जाता है, तो प्रोसीजरल, प्रोसीजरल बेनिफिट भी यहाँ पे आपको मिल जाता है। सेपरेट कस्टम एरिया, इनका जो है खुद का अलग कस्टम एरिया होता है। लिबरल इकोनॉमिक लॉज, यानी जो पूरे कंट्री में इकोनॉमिक लॉज होते हैं, जो जैसे कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट हो गया, या फिर जो है, अ, कंपनी एक्ट हो गया, या फिर जो इनकम टैक्स एक्ट हो गया, तो यहाँ पे उनको जो है छूट मिलती है। उनमें no licence required to import, import करने के लिए इनको लाइसेंस की रिक्वायरमेंट नहीं होती, और फुल फ्रीडम होता है वो सब कॉन्ट्रैक्ट करने का, यानी कि सब कॉन्ट्रैक्ट यानी कि किसी दूसरे से कॉन्ट्रैक्ट भी वो आसानी से कर सकते हैं, कोई भी उसमें रेस्ट्रिक्शंस नहीं होती हैं। तो ये कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं SEZ में, यानी कि अगर आप SEZ special economic zone में अपना एक्सपोर्ट इंपोर्ट का बिजनेस कर रहे हैं तो वहाँ पे आपको ये सारे बेनिफिट्स मिलते हैं। तो SEZ जो है इंडिया में अलग-अलग टर्म से इसको जो है डिनोट किया जाता है। The term special economic zone can include free trade zones यानी एफटीजेड कहते हैं, Export Processing Zone EPZ जो कि स्पेशली जो है एक्सपोर्ट बिजनेस के लिए जो है यहाँ पे किया गया है। इसी तरह से फ्री जोन या फ्री इकोनॉमिक जोन या industrial park and industrial estate कहते हैं आईई, या फ्री पोर्ट्स या फिर bonded logistic park BLP। तो अलग-अलग नामों से जो है स्पेशल इकोनॉमिक जोन को आप डिनोट कर सकते हैं। तो इंडिया में सेंट्रली जो है ऑपरेटेड सेवन इकोनॉमिक जोन्स हैं, स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स हैं। तो आप ये देख सकते हैं ये लिस्ट ऑफ नोटिफाइड SEZs हैं एज ऑन ट्वेंटी सेवेंथ जनवरी 2022। तो special economic zones established by central government, तो सबसे पहले कांडला स्पेशल इकोनॉमिक जोन है जो कि कांडला गुजरात में है, मल्टी प्रोडक्ट के लिए है। इस S E E P Z special economic zone है मुंबई महाराष्ट्र में, नोएडा स्पेशल इकोनॉमिक जोन है उत्तर प्रदेश में, M E P Z special economic zone है चेन्नई में, कोचीन स्पेशल इकोनॉमिक जोन है कोचीन केरला में, फाल्ता स्पेशल इकोनॉमिक जोन है फाल्ता वेस्ट बंगाल में, और विशाखापट्टनम स्पेशल इकोनॉमिक जोन है आंध्र प्रदेश में। तो ये जो है सेवन स्पेशल इकोनॉमिक जोन है जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने स्टैब्लिश किए हैं। इसके अलावा भी आप देखेंगे 357 स्टेट गवर्नमेंट या फिर प्राइवेट स्पेशल इकोनॉमिक जोन है जो कि SEZ Act के तहत जो है बनाए गए हैं। तो आप देखिए सूरत स्पेशल इकोनॉमिक जोन है, एमपी इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन है। तो टोटल 357 Special economic zone है जो कि SEZ Act के तहत स्टेट गवर्नमेंट और प्राइवेट SEZ बनाए गए हैं। तो ये पूरी लिस्ट जो है आप ये नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से डाउनलोड करके इसको देख सकते हैं। तो होप आपको क्लियर होगा कि SEZ क्या है, Special economic zone क्या होता है। Wish you all the best, keep watching.